सो, ये हमारा सीन जो है पूरा ब्लैक आउट हो गया है। ये क्यों हुआ है? क्योंकि जो ये हमारा सीन दिख रहा है, जो हमारा कैमरा है, कैमरा मीन्स जो हमारा कैमरा लगा हुआ है, उस कैमरे के थ्रू हमारा लाइट शूट कर रहा है सीन पे। मतलब हम जो भी चीज़ देख रहे हैं वो कैमरे के थ्रू देख रहे हैं। तो एंटी अलाइजिंग क्या करता है, जो भी लाइट बाउंस होती है, जो भी लाइट रेज निकलती है, वो सीन में कैमरे के थ्रू जाती है। और उसके बाद हमारा यहाँ कैमरे की सेटिंग क्या है, वन है और बाकी मैंने ज़ीरो कर दिया है। तो ये कैमरे की सेटिंग की है, मतलब ये जो हमारा जो कैमरा जो हमें शो कर रहा है, जो रेंडर दिखा रहा है, जो हमारे लाइट रेज जो जा रही है, उसकी सेटिंग हमने यहाँ पे ज़ीरो कर दी है और कैमरा एंटी अलाइजिंग वन रखा है। तो इसी कारण से हमें ये पूरा सीन इस तरीके का दिख रहा है। तो ये डिपेंड करता है हमारी यहाँ की सेटिंग की, जो सेटिंग होगा उसी अकॉर्डिंग हमारी जो लाइट होती है वो परफॉर्म करती है। जो हमारी यहाँ की सेटिंग अगर वीक या एक तरीके से कहते हैं अगर सेटिंग सही नहीं होगी तो हमारा render quality सही नहीं निकलेगा। सो, यही रीज़न है कि ऐसा हमारा सीन दिख रहा है। अब हम क्या करते हैं, इसको वन बाय वन हम लोग इंक्रीज करते हैं। तो ये पहले मैं Diffuse को वन करता हूँ, तो उसके बाद देखिए क्या सीन में चेंज होते हैं। ये देखिए थोड़ा सा हमारा जो है सीन चेंज हुआ है, बट ये पूरा अभी उस तरीके से नहीं चेंज हुआ है। तो अब क्या करेंगे हम लोग इसको टू कर लेंगे और जो हमारा कैमरा एंटी अलाइजिंग को टू कर दिया। तो इसका मतलब है, ये देखिए यहाँ पे एक हमारा कैमरा एंटी अलाइजिंग sampling जो ऊपर दिख रहा है वहाँ पे सैंपल फोर दिखाई दे रहा है। ये देखिए फोर दिखा रहा है। ये क्या होता है, जो हमारा ट्वाइस कर देता है, जो sampling होती है वो ट्वाइस हो जाती है। अगर हम कैमरा एंटी अलाइजिंग को टू रखते हैं तो ये फोर, यानी कि जो हमारा फोर रेज पर पिक्सल कैलकुलेट होगा सीन पे। तो हमारा सीन जितना बड़ा होगा, जो सीन साइज है, जैसे मैंने सीन साइज लिया है 640 बाई 480 का, तो वो उसी के अकॉर्डिंग कैलकुलेट होगा। यानी कि मेरा एक जो पिक्सल है उसके अंदर एंटी अलाइजिंग जो है फोर रेज पर पिक्सल कैलकुलेट करेगा। फोर रेज पर पिक्सल हमारा अभी इस टाइम कैलकुलेट करेगा जो एंटी अलाइजिंग है। उसी तरीके से जो हमारा Diffuse है टू है, तो ये देखिए ये कैसे कैलकुलेट करेगा, two into two equal to four और फोर मल्टीप्लाई बाई फोर, मतलब जो हमारा Diffuse है two into two equal to four, उसके बाद ये मल्टीप्लाई करेगा हमारा जो कैमरा एंटी अलाइजिंग है उससे।
तो ये हमारा फोर इंटू फोर हो जाएगा। It it means sixteen पर पिक्सल, यानी कि एक पिक्सल में हमारे जो है सिक्सटीन सैंपल जो होगा Diffuse का होगा। उसी पैटर्न में Specular भी हमारा, अगर हम Specular को टू कर देते हैं इस टाइम, तो Specular भी देखिए अभी ये उसी अकॉर्डिंग कैलकुलेट करेगा, ये रेंडर हो रहा है। तो सिक्सटीन जो है पर पिक्सल जो Specular है वो भी काउंट करेगा। तो हमारे सीन में टोटल नंबर ऑफ जो है सैंपल कितने हो गए सिक्सटी फोर। यहाँ पे देखेंगे टोटल नंबर ऑफ लाइट जो यहाँ पे नंबर लाइट्स दिख रहे हैं थर्टी सिक्स और मैक्सिमम सिक्सटी फोर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो it means अगर हम सभी को कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे टोटल नंबर ऑफ रेज हो गए कि पर पिक्सल में इतने रेज जो है कैलकुलेट कर रहा है। ये देखिए अब सेम जो हमने पहला रेंडर निकाला था और ये आपका रेंडर है। It means हमारा इस रेंडर में सिर्फ एंटी अलाइजिंग, Diffuse और Specular कैलकुलेट हो रहा है। बाकी का जो Transmission, ट्रिपल एस और जो वॉल्यूम इनडायरेक्ट है वो कैलकुलेट नहीं हो रहा है। तो दोस्तों ये सबसे ज़रूरी बात होती है कि ध्यान देने वाली कि हम जब अगर सीन में इस तरीके का कोई पैरामीटर नहीं है तो इन सभी कमांड्स को जीरो कर दें। अगर ये रहता है, मान लीजिए अगर आपके पास ट्रिपल शेडर है नहीं और आपने टू रख दिया तो वो कैलकुलेट करेगा और वो render time बढ़ाएगा। तो ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है कि आपके सीन में क्या चीज़ है, कि आप किस चीज़ को रेंडर करने जा रहे हो, कौन सा मटेरियल है, वो डिपेंड करता है। ये सब चीज़ जाना बहुत ज़रूरी होता है। और एक लाइटिंग आर्टिस्ट रेंडरिंग जो करता है, लाइट करता है, सेटिंग रखता है, उसको ये मटेरियल का बहुत सेंस होना ज़रूरी होता है कि हमारा जो जो भी सीन रेंडर कर रहे हैं उसमें किस तरीके का मटेरियल हम यूज़ कर रहे हैं, किस तरीके की जो हमारी सेटिंग होगी, कौन सा हमारा कमांड एक्टिव रखना है। अब जैसे यहाँ पे देखिए, अगर मैं नॉर्मली जो आ, सिंपल से आ, स्टार्टिंग में क्या करते हैं, सभी कमांड्स को हम लो बढ़ा दिया कि कैमरा एंटी अलाइजिंग फोर कर दिया, Diffuse इतना कर दिया, और हमारा सीन में ट्रांस Transmission है नहीं लेकिन उसको भी बढ़ा दिया। लेकिन ये रेंडर के टाइम में ये सभी चीज़ें कैलकुलेट करेगा और वो render time आपका बढ़ाएगा। सो, दोस्तों ये चीज़ें यहाँ पे डिपेंड करती है इस सेटिंग में। मैंने क्या किया, कैमरा एंटी अलाइजिंग को फोर कर दिया और उसके बाद रेंडर किया, तो ये देखिए render time मेरा बढ़ जाएगा और क्वालिटी और अच्छी हो जाएगी। जो हमारा यहाँ पे नॉइज़ थोड़ा बहुत दिख रहा था वो भी रिमूव हो जाएगा और उसके बाद सीन थोड़ा और बेटर हो जाएगा। तो ये डिपेंड करता है हमारे यहाँ कैमरा एंटी अलाइजिंग पे। अब देखिए अभी मैंने सिर्फ फोर किया है तो कैमरा एंटी अलाइजिंग फोर कर दिया, तो उसके बाद हमारा जो कैमरा एंटी अलाइजिंग फोर कर दिया, उसके बाद देखिए हमारे पिक्सल्स कितने हो गए, टोटल नंबर ऑफ पिक्सल्स हो गए। Diffuse का जो पिक्सल हो गया सिक्सटीन हो गया, ओ सॉरी सिक्सटी फोर हो गया। It means two into two हो गया फोर। और उसके बाद हमारा जो है नंबर ऑफ हमारा एंटी अलाइजिंग जो है, कैमरा एंटी अलाइजिंग ऊपर सबसे देखेंगे सैंपल वो सिक्स सिक्सटीन दिखाई दे रहा है, तो सिक्सटी मल्टीप्लाई बाय फोर तो कितना हो गया सिक्सटी फोर हमारे पर पिक्सल रेज हो गया। मतलब एक पिक्सल के अंदर सिक्सटी फोर सैंपल्स जो होंगे Diffuse के होंगे, Specular के होंगे, और जो भी जो भी हमारा इन छह पैरामीटर में से कोई भी एक्टिव होगा वो उसी के अकॉर्डिंग जो कैमरा एंटी अलाइजिंग है उसी के अकॉर्डिंग मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो अभी हमारा सीन जो हमारा सीन है उसी के अकॉर्डिंग रेंडर होगा। तो ये सबसे हमारा इम्पोर्टेंट और मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि बहुत ही ध्यान देने वाली चीज़ होती है कैमरा एंटी अलाइजिंग को रेंडरिंग टाइम में कितना यूज़ करना है, अपने सीन के अकॉर्डिंग कैसा, यहीं पे डिपेंड करता है कि क्वालिटी किस तरीके से निकालनी है। जैसे मान लीजिए अभी नॉर्मल क्वालिटी निकालें तो फोर रखिए और अच्छी क्वालिटी के लिए एट रख लीजिए, और उससे अच्छा एक तरीके से सुपर क्वालिटी कह सकते हैं तो सिक्सटीन रख लीजिए, लेकिन उसका render time बहुत ही बढ़ जाएगा। सो, ये डिपेंड करता है। ये देखिए मेरा कुछ इस तरीके का सीन अभी रेंडर हो रहा है जो फोर में है वो टाइम इंक्रीज हो गया। सो, देखिए ये हमारा जो sampling था कैमरा एंटी अलाइजिंग का वो जो है फोर पे रेंडर हुआ। तो देखिए कितना इस इस क्वालिटी में कितना चेंजेस आया है। यहाँ पे कुछ नॉइस और दिख रहे थे जो हमने पहले रेंडर किए थे वो कम हो गया और यहाँ पे थोड़ा सीन और बेटर हो गया। सो thank you दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। Thank you दोस्तों।